नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि क्रोसिन 120 सिरप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, क्रोसिन 120 सिरप को बच्चों को कैसे देना चाहिए? और क्रोसिन सिरप की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं? और यह भी डिस्कस करेंगे कि क्रोसिन सिरप को बच्चों को देते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए? क्रोसिन एक ब्रैंड नेम है, क्रोसिन सिरप के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन पेरासितामोल होता है, पेरासितामोल को एसितामिनोफेन के नाम से भी जाना जाता है, क्रोसिन सिरप का उप्योग चोटे बच्चों में दर्द और बुखार को कम करने के लिए क्रोसिन सिरप का उ जले के दर्द, आधी कंडीशन्स में क्रोसिन सिरब का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा बच्चों में सर्दी दुकाम के लक्षणों से राहत पाने के लिए भी क्रोसिन सिरब का उप्योग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर बच्चों में क्रोसिन सिरप की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं. क्रोसिन सिरप दर्द और बुखार की एक सुरक्षित दवा है, लेकिन ज्यादा डोज में क्रोसिन सिरप को लेने की वज़े से liver damage हो सकता है. allergic reaction किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है. यदि क्रोसिन सिरप को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मोगले होठो या तवचा पर सूजन, तवचा पर खुझली, तवचा पर रैशेस या क्रोसिन सिरप को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है. तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण allergic reaction के हो सकते हैं, और allergic reaction होने पर तुरंत medical treatment की आवशकता होती है. अब हम discuss करेंगे की क्रोसिन सिरप को कैसे लेना recommended होता है, क्रोसिन सिरप को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तौर पर डॉक्टर क्रोसिन सिरप को बच्चे के शरीर के वजन के हिसाब से डोज को 10 mg से लेकर 15 mg प्रत किलोग्राम है तो 10 mg प्रती 1 kg के हिसाब से डॉक्तर 50 mg क्रोसिन सिरप को दिन में 3 से लेकर 4 बार लेने की सला दे सकते हैं क्रोसिन सिरप की 5 ml सिरप में 120 mg पेरासितामोल होता है क्रोसिन सिरप की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ बच्चों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको क्रोसिन सिरप को आपके डोक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही क्रोसिन सिरप को बच्चे को देना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि क्रोसिन सिरप को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए डॉक्तर की सला के बिना लगातार तीन दिन से अधिक क्रोसिन सिरफ को बच्चों को देना रिक्मेंडेड नहीं है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना क्रोसिन सिरफ को लगातार तीन दिन से अधिक बच्चों को नहीं देना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका क्रोसिन सिरप से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके कुछ सकते हैं